Play store से कोई भी एप्लीकेशन जो है ये डाउनलोड हो जाता है या फिर कह सकते हो कि अपडेट हो जाता है। अब ये प्रॉब्लम कैसे हमें फिक्स करना है, आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो, आपके पास सैमसंग का, रेडमी का या फिर वीवो, ओप्पो, पोको, रियलमी, नार्जो का, जिसमें जो है दोस्तों जो कि आपके मोबाइल में जो है ऑटोमेटिक जो है एप्लीकेशंस जो है ये डाउनलोड हो जाते हैं या फिर जो है अपडेट हो जाते हैं। इससे आप बहुत ही परेशान हो जाए हो। मतलब कि आप अभी क्या हो रहा है कि जैसे कि आपका बहुत ही यहाँ पे इंटरनेट यहाँ पे जो यूज़ हो रहा है, इवन आपका मोबाइल का भी चार्जिंग जो है ज़्यादा यहाँ पे हो रहा है, मतलब आपको समझ नहीं आ रहा भाई ये अचानक से एप्लीकेशंस कैसे हमारे मोबाइल में जो है डाउनलोड हो रहे हैं, ये आप परेशान हो चुके हो। आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है, चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले आपको अपनी जो है यहाँ पे क्या करना होगा, देखो यहाँ पे जो है आपको अपना प्ले स्टोर ऐप जो है ना इसको ओपन करना है, ठीक है। जो भी होता है एप्लीकेशंस डाउनलोड, तो ज़्यादातर हमें यहाँ पे जो है 80 टू 90 परसेंट हम जो है यहाँ पे प्ले स्टोर का यूज़ करते हैं, जाकि हमें प्ले स्टोर से हमें एप्लीकेशंस डाउनलोड करना होता है। तो इसी में आपको जो है एक सेटिंग करना है जो कि मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। सबसे पहले प्ले स्टोर एप्लीकेशंस को ओपन करना है। अब देखो ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जो है ऊपर की तरफ में यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो इस तरीके से ना ऊपर राइट साइड कॉर्नर में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। आप क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे आपको बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पे जस्ट देखो आपको एक ऑप्शंस देखने को मिलेगा प्ले प्रोटेक्ट का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। एंड यहाँ पे देखो कि आपको यहाँ पे जो है एक बार से यहाँ पे जो है ना आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पर इस सेटिंग्स के ऑप्शंस पे क्लिक करके इन दो ऑप्शंस को यहाँ पे ये ऑन रखना है। ये आपका ऑन ही रहेगा, अगर ये ऑफ है ना तो इसको ऑन कर लो, ठीक है, मतलब ताकि आपका यहाँ पे सारी एप्लीकेशन जो है सेफ रहेगी, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ अभी जो एप्लीकेशन ये ऑटोमेटिक डाउनलोड या फिर कह सकते हो अपडेट हो रहा है, ये आपको कैसे बंद करना है। उसके लिए आपको सिंपल है, आपको इसी प्रोफाइल के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे देखो आपको एक ऑप्शंस मिलेगा जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा सेटिंग्स का, एंड यहाँ पे मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का, यहाँ पर आपको इस ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर इस ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप सभी लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट्स अवेलेबल, आपको यहाँ पे सी डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। एंड देखो यहाँ पर इस तरीके से जो है ना ये सारे एप्लीकेशन जो है ना आपके ऑटोमेटिक अपडेट हो जाते हैं। तो इसको आपको यहाँ पे बंद करना होगा, इसको यहाँ से इसको ऑफ करना होगा। उसके लिए क्या करना है, अभी यहाँ पर आपको जो है यहाँ पे आपको जो है यहाँ से बैक करना है, फिर से आपको इसी प्रोफाइल के ऑप्शंस पे क्लिक करके अभी आपको यहाँ पर जो सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है एंड नेटवर्क परफॉर्मेंस के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। उसके बाद देखो यहाँ पे ऐप डाउनलोड परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो है आपको क्या करना होगा, एवरी टाइम आस्क मी, ठीक है, या फिर आपको यहाँ पे ये जो ऐप्स डाउनलोड परफॉर्मेंस रहेगा ना इसको जो है ओवर माई नेटवर्क, इसको इसी पे सेलेक्ट करके आपको ओके करना है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखो ऑटो अपडेट्स के नाम से एप्लीकेशंस का एक ऑप्शन मिलेगा जो कि यहाँ पे लिखा रहेगा ऑटो अपडेट ऐप्स। ये ऑप्शंस जो है आपका ये ऑन रहता है, जिससे आपकी सारी एप्लीकेशंस ऑटोमेटिक अपडेट हो जाती है, या फिर कह सकते हो कि सारे ऑटोमेटिक यहाँ पे जो डाउनलोड हो जाता है। तो आपको क्या करना होगा, डोन ऑटो अपडेट ऐप्स यहाँ पर इसको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद अभी से क्या होगा कि कोई भी आपके मोबाइल के अंदर जो है कोई भी एप्लीकेशंस अभी जो ये ऑटोमेटिक अपडेट नहीं होगा या फिर ऑटोमेटिक डाउनलोड नहीं होगा जब तक आप उसको डाउनलोड नहीं करोगे अपने हाथों से, ठीक है, तब तक के लिए आपका यहाँ पे कुछ भी ऑटोमेटिक नहीं होगा। इस तरीके से आप जो है प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हो। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।